एति बेला देश वित्र विविन्न ब्रस्टचार गोटाला का कांड़ा हरू शार्वजनिक बई राखे काछा नकली भुटानी शरणार्थी प्रकरण को अनुसंदान एक तह मा किनारा कृद वाई सके पोछी प्रदान्बंद्रीको सर्गारी निवास समित रहेगो बालवाट प्रकरण एति बेला चर्चामा शार अरफी धरू पक्राव पर्ने क्रम जारी शार शम्मानित सर्वज अदालत न एक सम्बंदी पेशी हरू पनी जो पक्राव परिणों बई रहेगो बंदी प्रतक्षी करण को मुद्धामा पनी बहस अरू जारी शान योर इने विशे अर अधालत समेत सम्लंग न भयो भनने अभियान जसले अभियान संचालान गरिणों बहस अवहार को दा भीछ रास्टिये संपदा सम्रक्षन अभियान का संभ्योजक जफर हुसे नंसारी है मिशंगे ते वला स्टूडियो महनुँँछ बिर्गांच को छपकाया पोखरी रा स सम्मानीच सर्वच अधालत ले गरेको फईशलालाईपनी चित्तन अभुजाया तो पहरो यह अभियान संचालान गरिणों बहस चाहे ना खास गरिणों चपकाया को करीब 4 बिगा सार्वजनिक जग्गा यह सार्वजनिक पोखरी को कुरा के यह बर्षागारी संबद हो सार्वजनिक थियो अब अईले ची निजी गरन भए यह कसरी कसरी संबब भए यह क्यों बंदे तिन यह उड़ा तम्मा अजूरलाई जानकारी गराऊं मैले जाने को सर्वजनिक सरोकार का राष्टे संबदा का मुद्दा हरो जती पटक पनी सर्वजनिक सरोकार यह आपनो परभाब मा आपना कोल्टा मा त्यों नियाय लाई पारे पनी अब इस पस्ट कानून आयेको छा मालपोत यहन रा सर्वजनिक सरोकार यहन रा जगा आबाद गरने को चार रच्युदा मुलकी यहन तो कानून लाई टेके रा सर्वजनिक सरोकार का राष्टे संबदा अरु जगाउन कुनेई पनी नेपाली नागरिकले जिल्ला तोह बाटा मुद्दा चलाउन सक्षा शुरुवात यहन शक्षा शक्षा तेस कारण ले राष्टे का बहुमुल्य संबदा हरु जस्तो बीरगंज को छपकाईया पोखरी रा बीरगंज महानगर पालिका को मुटू मा रहे को रामजान की तथा गीता मंदिर मद्धे का जग्गा बाटा भूमा पिया अटले आपना नाममा गराय का चन रश साथ साथ है बीरगंज को नराइनी अस्पताल को पछाडी सत्तर फिट को पीच बाटो मा शम्थिंग चार बीगहा छेत्रफल रहे को अर्भोंको मुल्य राष्ट समपति तो पनी भूमा पिया अरले तेरो मेरो गरे रा सर्भो चा डालत मा नेपाल सरकार को नाममा दरता कायम रहे को र जगणा धनी नेपाल सरकार sulla question मालपत कार्यालाई को श्रेष्था मार कायम रहे को जग्गालाई तेरो मेरो गरे भूमा प्यारू आफ़ाई स्वेम बादी पर्ति बादी भाए रा सर्वोच्या दालत मा उत्प्रेशर समेत मुद्दा दिये रा ततकालिन सर्वोच्या का न्याय धिस इश्वर परशाद खते उड़ा रहरी परशाद फुईयाल लाई आर्थिक प्रभाव मा पारे रा त्यों बीर्गंज महानगर पाली का भित्र रहे को नेपाल सरकार को नाम मा श्रेष्था कायम रहे को जग्गालाई आपनो कोल्टा मा पार्न इद्वी भरश्ट न्याय धिस अरलाई आपनो आर्थिक परभाव मा पारे रा यी बादी परतिबादी केडिया परिवार ले सहज हुने गरि मालपोत कारे ले परशा को नाम मा जग्गा धनी यकीन गरनू भन्ने चाहें परमादेश ठहर गराय का इसमा जग्गा धनी को हो भनेर ठहर गरने निकाए ता मिले चीने जाने को ता मालपोत कार लाई नायो अब तपाई आरो फेरी अभियान ता चलाई रहनो बाएको छा शर्वच्चा को फईशाला लाई पने माननों नामान अब सम्मान अनिया नियायदिस अरुको आमरो इस अब सम्मान अनियायदिस अरुको ता मानमर्दन हो नेकाम गरना बाँ ता यले सार्वचनिक मिडिया माईर इस्तोकुरव बोल दा ता ता पाई लाई पने ता कानून अनुशार कारवाई गरना मिले शानी यो ख्याल राखने बाचा? जो एकदम ख्याल गरे को चो अब कानून को दायरा मा हमरो इवटा साधारन देश को नागरिक देखी लिये रहा अब हमरो संगी ये लोकतांत्रिक गड़तांत्रिक मुलूक मा प्रधान मंत्री लगाये त राष्ट पती रह चाहे सर्वच्य का नियाधिस या प्रधान निय प्रयोग पनी भाखो छो तई पने यो नेपाल सरकार को नाम्मा जग्जा धनी स्रेष्टा कायम हुदा हुदा हुदाई पने इब्रस्ट सर्वोच्य का इश्वर परसाथ खतिवडा रहरी परसाथ फुई आले आखा चीमले रहर अंधो जस्तो नेपाल सरकार को नाम्मा जग्जा धनी स्रेष्टा कायम भय को चाई न देखिने रहर मालपोत नापी कार्याले को मिलो मतोमा रहर भ्रस्ट मालपोत करमचारी रहर नापी करमचारी हरु बाट लाखों बिगा नेपाल अधि राज्य भरी मा राष्टे सम्पदा हरु मासिये को र भूमाफिया हरु को कोल्टा मा परे को यो सर्वत्र जग जाहिर चा योड़ा साधारन न पढ़े लेखे का नागरिक देखि लिये र पढ़े लेखे का र बुद्धी जीवी पत्रकार समेत लाई था भय को कुरा कि मालपोत कर्मचारी नापिक कर्मचारी मिले पची हामरो काठमांडू को रत्न पार्क, सिंग दर्बार पनी इनियर ले चाएं बेक्ति को नाम मा गर्न सक्दो रहे चान। त्यो किन माईले बने को बने इन अर लाई नेपाल सरकार को परचलित कानून अनुसार। सद्धे खरीद विक्री गराउने जुन अधिकार दिये को छा। हो, तीयो अधिकार लाए इनले चाएं कीर्टे जाल साजी गरे को प्रमाण लाई पनी तीयो अधिकार परियोक गरे रहा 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 सरकारी ढहड़ा मां नाम चड़ाए रहा, इनले रातो मसीले शोहि गर दिये पची तो किर्टे जाल साजी काम पनी सद्धे हुदो रहे चा येसको अथांटिक प्रमाण हरू मसंग चा नेपाल को प्रचलित कानून अनुसार नेपाल मा वा तीन तह को सरकार भनिने गरिन चार चापने हामरो इस्थानिय सरकार बीरगंज महानगर पालिका ले नेपाल को संबिधान 2018 तथा इस्थानिय सरकार संचालनें 1974 को दफा शत्र वमोजिंग मिती दुएजार पच्छत्तरी दस बीस गते वसे को विर्गन्ज महानगरपाली का नगरकार्यपाली का बैठक मा छलफल का लागी पेश गरिये का देहाय का एजेंडा हरू निम्ना अनुसार रहे को विशय छपकाईया पोखरी पुना सार्व जनी गराउने संबन्द मा यो दुएजार पच्छत्तरी दस बा महीना बीस गते कारे पालिका को बोड बई ठक बाटा ठोकुआ गरे को चाकी परमोद विक्रम साहले किर्ते प्रमान खड़ा गरी एक नम्मर नापी गोश्वारा कार्याले पर्शा को मीती 2048 दुई पांच एक को नियने बाटा नापी टोली को दरता नम्मर 306 को मीती 2048 तीन बारा को तोक आदेश अनुसार सार्जनिक पोखरी लाई आपनो नाम मा जग्गा धनी कायम गरायको भनने चाहिए तेसरो तो अगिलो कारे काल को विजय मेर विजय सरावगी मेर भुशारे को नियने हो पचात्तरी 10-20 गते को यो नियने हो रसोई नियने का आधार मा मैले सम्मानित जिल्ला आधालत मा यो छब कहिए पोखरी पुना सावजनिक होनु पर चाहिए तब पर्मोध बिक्रम साले किर्टे जाल साजी गरे रह दरता समेत गराई जग्गा धनी स्रेष्ता पुर्जा कायम गरायको बदर होनु पर चाहिए महिले परसा जिल्ला आधालत मा स्वेम बादी मा जफर अंसारी जफर श३यन अनसारी ले मैं गवले परसा जिल्ला आधालत मा मुद्धा दायर गर्दा थ्यों दायर गरदाखेरी चाहिए तपाईने तियो मुद्धाल चे आर्नोगो जिला दालात बटा हो बिभिन्न चलखेल गरे रा कोरोना कालमा कोईले तारिक दिने कोईले चाई न दिने रा मेरो चाई नव थान रहे को मुद्धा रास्ट्य सरोकार को मुद्धा लाई मिशिल हराई दिने रा लुकाई दिने कोईले तारिक दिने कोईले तारिक न दिने तपाईको मिशिल हराये को चाई बनने चाई महिले पटक पटक संबंदित जिला अदालत बने तपाईको मिशिल हरायो हो भंदा पनी कुने ही सुन्वाई न हुदा जिल्ला पर्शा जिल्ला अदालत माने मिशील अरागो ने निवेदन दर्था कराऊनों प्रमाणित पर तिलिपी मैं लिये को आवस्था चो तेई मोका को छोपी आमरा भूमाफिया प्रमोद विक्रम साह का मिलो मतो का जिल्ला न्याएदेश राजेश कुमार कटवाल आए पची मेरो तारिक टूटे को गयर कानोनी बहाना रा सडेहंत्र परपंच खडा गरे रा मेरो मुद्धालाई डिस्मिस गरने काम गरियो तई पनी मा हार मानी न यो राष्टे सरोकार को विशय हो राष्टे का सार्वजनिक संपती रा राष्टे संपता हामी सबेश नेपाली को साजा संपती हो तो मान्यता का साथ मैले बीरगंज को उच्चा आदालत मा मुद्धा दायर गरे को छु रा त्या बाटा चाए जिल अच्चला हरु जिकाउने रा विपकची हरुलाई पर्ति उत्तर जोडना लाउने भनने चाए म्यात पूर्जी पनी काटे रा अईले विचारा धीन अवस्था मा छा योचे अईले मुद्धा चे उच्चा आदालत मा छा उच्चा आदालत मा छा बीरगंज को चबकरी को बिवाद चेंखियो, यो कुनाई समय शार्वजनिक पनी थियो है, मिले जान दाहेरी पनी, हैना फेरी यो अब सर्वोच अदालत के आदेश ले जस्तु लाक्षा, यो ब्यक्तिको नाम मानीजी करन गरियो, और तपा आरो सर्वोच को आदेश पनी मानने उन्न, नीजी जग् पनी हो, और विधीको शासन इस्तापित भयकोपनी हो, यो मुलुक मां चाए, थूलो जन युद पची शाए, यो ब्यक्तिको मा आमुल परिवर्तन आयेको चा, र यो ब्यक्तिको मुहार फियो चा, तिस कारण ले आमी चाहें बिधी को साशन रा कानून लाई मान्दई आयको चाहूं रा मान्ने पनी चाहूं। या सवाल के चा बन लेकिन हामरा समाज मा रहेका सद्धे मानिस को पनी उधारन चा। नतिक महाना राख्टित्व को पनि उधारन चे सुछ फथाहा रू को पनि जमाद च एवसे नम्हान राजनीतिक चे समाज वाटने अउने थवलो वो अबुआ जुन 사न्षकार बोखे का बेकति चाहे न्याले छेत्र मा जाओन, चाए पत्रकारिता मा जाओन, या राजनेतिक छेत्र मा जाओन, जस्ता चरित्र हुनचा, जस्ता उनका प्रिष्ट भूमी हुनचा, जस्ता उनका संस्कार हुनचा, तेस्ते उनका किरिया कलाप हुने गरे को आमिले चाएं, उधारन हरू देखे का यो छबकईया पोकरी को संदर्व मा, 2065 साल मा परशा जिल्ला अदालत का माननी न्याधिस मुहन किस्न खनाल को इजलास बाट यो छबकईया पोकरी सार्वजनिक नहीं हो, प्राप्रुवदे की सार्वजनिक उभोग मा सर्वसाधारन कई हक मा परियोग हुदैयाय को पोकरी ह वो भने रहा दुए हजार पॉइंट सथी साल असाड़ 26 गते सार्वजनिक भयको थियो रहा पुन्रवेदन अधालत है ठाउड़ा का माननिय नियाएदेश एक राज आचार्य रहा माननिय नियाएदेश तेज बहादूर कार की जीव को इजलास बाट दुए हजार सथी इक आशाड़ 28 गते शार्वजनिक भयको थियो त्यो है जिल्ला रूच्चेको फैसलाले, यू पोकरीला शार्वजनेक, शाहरेदनिक भयको थियो त्यं लाइध हैं सीयरो धारे गर चाहूं रख ट्यलाइध माने का पनी चाहूं रख त्य साहिको आधार मा हमी possaशाएए przyp काड़ी बढ़ाय का छो तर दुई हज्यार एक्षत्तरी पांच आठ मां सर्वोच अदालत काठमांडू बाट नियाधिस चोलेंद्र समसेर जबरा रदीपक राज ज्योसी को इजलास बाट दुई हज्यार एक्षत्तरी पांच आठ मां 65 रशंडशथी जिल्ला दालत रपुन्रा वेदन दालत है थाउडा को फैसला लाई एक लाइन मां बिना कुने कानून बिना कुने आधार नियाय को सर्वमान्य सिद्धान्त को प्रतिकुल देखी दा 65 रशंडशथी ले गरे को सार्वजनिक ठहर उल्टी गरी प्रमोध विक्रमसा का नाम्मा ठहर गरी दिये त्यों ठहर गरनू को पछाड़ी पनी ठूलो रहस्यरा कारण चा चुलेंद्र समसेर को आपने भईनी जुगनू समसेर राना प्रमोध विक्रमसा को भाईबु आरी परदो रहे चेन। तेस कारण ले हामरो रभ बादिप जफर अनसारी को घर प्रमोध विक्रमसा को घर पचास मीटर को लगभग दूरी मा छा चुलेंद्र समसेर पटक पटक आपना भईनी का भईनी जुगन का जाने गर थे। रा इनका भईनी जुगन का दाइच परने चाएं परमोध विक्रमसा अले। इनलाई चाएं आपनो प्रभाब मा पारे रा 65 रा 66 को फैसला लाई उल्टी गर न लगाए। तेती मात्र होई ना यो फैसला उल्टी भई सकेको लगत्ते चुलेंद्र समसेर को आपने भईनी जुगनु समसेर राना को नाम्मा पहले को सेटिंग अनुसार परमोध विक्रमसाले तेव पोखरी को जग्गा मद्दे बाटा जुगनु सा को नाम्मा लगत्ते राई स्ट तेर जबरा को बहिनिको नाम्मा चा dessert? टेस मदधेखा हरू केई तेस मदधेका यो चोलेंदर ले गयर कानोन इुल्टी गरेकोले तेस मदधेका केई जडगा हरू इनका बयनी जुगनू सम्से राना का नाम मा अहिले पनी पर्शाजिल्लाको लगत श्रेस्थामा कायम छा यह अरको केडी आ परिवा आर जोडिन शार्वजनिक जग्गा शा करीब चार बीगा योपनी अब बिर्गंज महानागर को मुटो भीत्रे रायको जग्गा मानिन छो एसको जे विवाद की हो यह खास तपार को एसमा की असन तुष्टी रायो यह मा की असन तुष्टी हमरो प्रायो भने यो बिर्गंज महानागर पाली का वड़ा नम्मर दूई छपकाईया इस्तित यो छपकाईया पोखरी भंदा पनी बहुं मुल्य सार्वजनिक संपती नेपाल सरकार को नाम्मा माल पोतकारयालाई को श्रेष्टा मा कायम चा आजया पनी कायम चा अईले पनी प्रेषर मुद्दा को नाम्मा नेपाल को धनाद्डे परिवार ब्रिजलाल केडिया का छोरा संकरलाल केडिया का पतनी इंदु देवी केडिया रब्रिजलाल केडिया को छोरा ताराचन केडिया रब्रिजलाल केडिया को छोरा दिननानात केडिया रब केई विपक्छी ब पूरी रा जगदीश नरायन साह कानू इनी अरूले तेरो मेरो गरे रा सर्वोचा दालत मा उत्प्रेशण मुद्दा दिये कि यो नेपाल सरकार को नाम मा कायम रहे को स्रेश्था पूर्जा बदर गरी यो जग्गा ता हमरो चाहें पहले देखी को छूट भाय को जग्गा ह मालपोत कारे ले लाए हमले छूट मा दर्ता गर्ना बहन्दा दरता गर्ना मानेका ले मालपोत हमरो नाम अमा यो जग्गा चाहें कायम गरी पाम भनने चाहें इनी अर ले चाहें स्रवोचादालत मा उनहत्तरी सुना Un Commentari डबलू ओ सुन्ना 243 नम्मर को उत्प्रेशन मुद्दा दायर गरे। प्रसोत दायर गरे को क्रम्मा दुएहजार उनानस्टी साल साउन छब्विस गते यह मुद्दा को फैशला भायो दस बर्ष पचाडी यह मुद्दा को फैशला गरना दस बर्ष लागयो कीन लागयो वह लेकिन यह केडिया परिवार को सेटिंग न मिले का कारण यह दस बर्ष अल्धिदा ही गए यह मुद्दा जब केडिया परिवार को सर्वोज को ततकाली न्याधिस इश्वर परसाद खतिवडा र न्याधिस हरी परसाद फुयाल संग जब इनका सेटिंग मिल्यो मिले पची सर्वोज को परसाद खतिवडा र हरी परसाद फुयाल ले गरे को फैंसला ले इसपस्ट के बुजिन चा बने र मेरो बुजाई यह उटा सार्वजानिक राष्ट्य संपदा सम्रक्षन अभियान को सम्योजक को है सियतले कि यह द्वीटाई ने आए देशले आखा चीमले र त्या लेखे का छन फैंसला मा आधिकारिक प्रमाण प्रमाणित परतिलीपी मा आजा सर्वोच बाटन निकाले र यो मीडिया समक्च इस्वर परसाथ खती उड़ा लेखे बन चा मने आखा चीमले र हामी ले चाहें यो कुर्शी मा बसे र यो नेपाल सरकार को स्रेष्टा पूर्जा हामी देखना सके नो हामी अंधो चाहूं अब मालपोत कार्याले ले ने जग्या धनी यकीन गरने बनने चाहें हामी परमा देश ठहर गर्चाउं बने इनले चाहें फैसला गरे का चाहें हामी नेपाल मा बनने गरींचा तराई मदेश मा पनी बनने गरींचा मासू को रखवाल गिद्ध बने जस्ते मालपोत कार्याले र नापी कार्याले ले नेपाल अधि राज्ये को बहमुल्य राष्टे लाखों बिग्या और भॉं खर्वं महा संख को संपती अरू मास्ने गरने यो मालपोत्र नापी ने कार्याले का भरस्ट कर्मचारी हुन उन्नी अरला यह उटा ब्रमास्त्र के पाये को चाह भने छूट दर्ता गरने प्रापुर्व देखी नेपाल मा भुमी सुधार एन लागू हुनू भन्दा पहले देखी सार्वजनिक रहियाएको भुमी सुधार एन लागू भैपची 2021 रव 22 साल मा लगत श्रेष्टा कायम हुदा नेपाल सरकार बाट रशो जग्गा आरू 2021 रव 22 साल मा सार्वजनिक नक्षा मा इसपस्ट हुदा हुदाई पनी किर्ते जालसाजी परमान का आधार मा ये यो बर्मास्त्र कानून छूट दर्ता भन्ने जुन अधिकारी नियर लाई दिये को छा त्यो अधिकार लाई पर्योग गर दै भरस्टचारी भुमापी आरूसंगा बर्दान दिये जस्तो उनियरुको लालपूर्जा हुदो रहे चा तेस कारण ले मेरो ये उटा नागरिक को हैसियत ले मेरो बुझाई चा कि यो मालपोत कारे ले रर नापी कारे ले ले छूट दर्ता गरने कानून चाहें अभी लंब बंद गरनू पर चा रो यो श्याना ये जिए जिए ता तुरूटी अरुलाई आधार बनाए रो भुमापया हरुको हक्मा फैसलागर ने ये जिए भरस्ट न्याधिस हर लाई पने अंकुष लगाउने पनि नियमन निकाय त्यो पनि ससक्त कानून संपन हुनु पर चा तेसमा ये उड़ा स्यानो में ये अंता को हैसियतले मैले भोगे का पीडा हरु नेपाली मन को व्यथा हरु बाट भोगे का अनुभव मा अलिगाती यो मीडिया मारफत भन्न चाहान चु क्ये बने यदी कुने नियाधिसले कुने तह बाट जिल्ला पुन्रावेदन सर्भोच्य बाट फैसलागर दा यदी मि विलो मतोमा परी तुटी पुन्र फैसला गर चा जत्था भावि फैसलागर चा कानुन दियाय बेचे रा पिडिट लाई दुख़ दीने फैसलागर चा और उसको फैसला उपर यदी रीट पर चा पुन्रावेदन हुन चा बने तेसता भरस्ट नियाधिसलाए अनुगमन समेत गरने ससक्त कानून लियाऊनु जरूरी छा। अनी मात्र न्याधि से बरू तिनी अरू को तलब तन खा। अईले पचास हजार एक लाख को दर्मियान मा होला। बरू दस लाख रूपिया तलब महिना को किना न होस। हामी नेपाली एतिका भार स्वही रहेका छा। दाल, चामल, सिक्छा, अउसदी, खान, लाउने, बसने, लत्ता, कपडा, हरेक चीजमा करई करले हामी भोगी रहेका नागरिक अज्जपनी कर्व दिन तयार छा। तरह इभरस्ट नियाधिसर लाई तह लागाउना का लागी इनी अर लाई तलब महिना को 10 लाग तो किनू परचा। कि इनी अर लाई मन मा लागोस की हामी ले इमानदारी पुर्वक पांच बर्षा काम गर्यो भने। आमी चाएं पांसात कोडो रूपई या कमाउना सक्छा। रा काटमांडू में आपना श्रीमती छोरा छोरी अरुको इक्छा आकांचा अरुन्सार घर रा गाडी दिना सक्छा। अब हामी ले चाएं बेइमानी गरे रा नियाय बेचे रा संपती आर्जन गर्नू जरूरी छाइना भनने चाएं यी नियाधिसर ले यदि राज्यले विश्वास दिलाये रा इनियरू को तलब एक लाख बाट दस लाख गरे रा नियमन निकाए इनियरू माथी अंकुष लगाउने ससक्त कानून वेवस्ता मिलायो भने बल्ल चाएं नियालय मा सुधार हुन चा नत्र भने ट्रांस्परांसी इंटरनेशनल ले रिपोर्ट दिये अनुषार नेपाल एउटा सब बंदा ठूलो भरस्टा चार भयको मुलुक ठहर गरे को चा रो तेस्मा पने सब ब बड़ी भरस्टा चार हुने चाहिं थलो नियालय ने हो इंटरनेशनल आप ट्रांस्परांसी इंटरनेशनल ले जोन रिपोर्ट दिये को चा तियो जहन आजा चाहिं बिग्रिदय जाने चाहिं बनने चाहिं मेरो ठंब्याई हो समय रा विचाहर को लागे विशेश धन्यबाद याले हस तपाईलाई पनी धेरै धेरै धन्यबाद मेरो मन का कुरा मेरो नेपाली मन को ब्यथा राखने मौका दिनु भो रा मेले अपेक्छा गरे को चो यो मीडिया मार्फत मेरा नेपाली मन का ब्यथा अधिराज्य भरी अबिदा हुना चाहनू तपाइलाई धरेलएधनरोल। झाल झाल